हेलो फ्रेंड्स, मैं सत्यजीत गायकवाड़ एक और वीडियो में आपका स्वागत करता हूँ। आज का हमारा चैप्टर है basic concepts in geometry, class ninth mathematics part second. Basic concepts in geometry इस वीडियो की ये सेकंड पार्ट है। अगर फर्स्ट पार्ट आप लोगों ने नहीं देखी तो जल्दी से जाकर पहले वो पार्ट देख लीजिए। आज हम देखने वाले हैं segments, rays, lines, midpoints और इससे रिलेटेड कुछ प्रॉपर्टीज़ जो कि आज हम देखने वाले हैं। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो वीडियो अंत तक देखिए। चलिए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, India's first social e learning platform Noon Academy is here for you. Noon Academy क्या है? नून एकेडमी, नून एकेडमी का यानी कि क्लास नाइन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक की पूरी की पूरी लाइव क्लासेस आपको वहाँ पर मिलने वाली है, जो कि बिल्कुल फ्री। जी हाँ, daily free live classes till exam are done. Free notes मिलने वाले हैं at the end of the class. MCQ preparatory session आपके होंगे वहाँ पर। एम एच सी ई टी और नीट अदर कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स जो है वो सब की आपको गाइडेंस वहाँ पर मिलने वाली है। अनलिमिटेड doubt clearing सेशंस होने वाले हैं। ये पूरी की पूरी जो बातें हैं ये आपको बिल्कुल मिलने वाली है, बिल्कुल एब्सोल्युटली फ्री। तो जल्दी से जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, नून एकेडमी ऐप डाउनलोड कीजिए और फ्री क्लासेस का मज़ा लीजिए। तो चलिए आज की हमारी वीडियो शुरू करते हैं। आज हम सीखने वाले हैं कुछ basic concepts related to geometry. तो उनमें से पहला कंसेप्ट है लाइन सेगमेंट। तो लाइन सेगमेंट क्या होता है? लाइन सेगमेंट क्या होता है? जैसे कि यहाँ दिया गया है सेगमेंट ए और बी दो पॉइंट्स दिए गए हैं और दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन किया गया है, और जो यहाँ पर डायग्राम बनी वो डायग्राम है आ, लाइन सेगमेंट। तो लाइन सेगमेंट यानी कि ऐसे हम कैसे लिखेंगे? सिंपली लिखते टाइम हम ऐसे लिखेंगे सेग, सेग यानी सेगमेंट। What is segment? इसका नाम क्या है? सेगमेंट ए बी। और इसे हम सेग ऐसे ही लिख सकते हैं, सेगमेंट बी ए भी इस तरह से भी लिख सकते हैं, दोनों भी बराबर ऑप्शन करेक्ट हो जाएंगे, कोई भी रॉन्ग नहीं होगा। तो क्या है सेगमेंट ए बी? तो इसकी लेंथ क्या है? Length of segment A B, length of segment A B, length क्या होगी? तो length of segment A B is equal to distance between points A and B, distance between points A and B. तो कुछ इस तरह से सपोज डिस्टेंस फोर होगा तो length of segment A B four, इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं A B is equal to four. Generally हम इसे ऐसे लिखते हैं A B is equal to four. तो ये हुई लाइन सेगमेंट। उसके बाद हम देखेंगे ray. What is ray? If line segment, line segment क्या थी हमारी? ए बी थी, उसे हमने एक साइड से यहाँ से एक्सटेंड कर लिया। क्या कर लिया? एक्सटेंड कर लिया, और उसकी एक्सटेंशन की कोई भी लिमिट नहीं है। यहाँ पर देखिए एक्सटेंशन की कोई भी लिमिट नहीं है, उसे एक्सटेंड कर लिया तो इसे हम कहेंगे रे। तो रे से रिलेटेड कुछ कंसेप्ट है यहाँ पर, वो हम देख लेंगे। रे का होता है ओरिजिन, ओरिजिन ध्यान में रखना है। इस रे का ओरिजिन क्या है? Point A is the origin. क्या है? Point A. रे का ओरिजिन क्या है इस रे का? Point A. तो मतलब ओरिजिन मतलब क्या कि इस रे की शुरुआत इस पॉइंट से हुई है, पॉइंट ए से हुई। इस रे की शुरुआत पॉइंट ए से हुई है और ये रे जो है वो पॉइंट पी की तरफ बढ़ रहा है, यानी कि पी से आगे उस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में हम इसे आगे बढ़ा रहे हैं। तो इस डायरेक्शन में ये क्या होगा, इनफाइनाइट आगे जा सकता है, इनफाइनाइटली आगे जा सकता है, कितना भी डिस्टेंस कवर कर सकते हैं। मतलब जो रे है उसकी लेंथ हम नाप नहीं सकते, रे, ये ध्यान में रखना है। अब इसका नाम कैसे लिखेंगे? इसका नाम हम लिख सकते हैं ray A B. We can write also ray A P, but we can not write ray B A और रे पी ए, बिकॉज अगर ये रे की शुरुआत ए से हुई तो उसका नाम भी ए से ही शुरू होगा। मतलब जिस रे का जो ओरिजिन होता है वही पॉइंट नाम लिखते टाइम पे पहले लेना होता है हमें। Ray A A B is the right answer, right name for the ray, and if we write ray B A then it will be wrong. तो ऐसे लिखना नहीं है, बी ए या रे पी ए ऐसे अगर लिखा तो ये रॉन्ग हो जाएगा। तो ये बातें आपने ध्यान में रखना है। तो ये तो हो गई रे की बात। इससे आगे हम देखेंगे line A B. What is line A B? देखिए कुछ इस तरह से। अब इसमें कोई भी शुरुआत नहीं है और कोई भी एंड पॉइंट नहीं है। इस लाइन की नहीं, ना तो भी शुरुआत है और ना ही इसका कोई एंड है। मतलब दोनों साइड से ये इनफाइनाइट है, दोनों साइड से इनफाइनाइट लेंथ है इसकी। क्या है? इनफाइनाइट। क्या है? इनफाइनाइट। देखिए अब इसे कहते हैं हम लाइन सेगमेंट। जैसे कि सेगमेंट था, सेगमेंट लिमिटेड था, ओके, लाइन सेगमेंट जो था वो उसके लेंथ हम मेजरमेंट कर सकते थे, लेकिन लाइन की लेंथ यहाँ पर भी लेंथ मेजर करना पॉसिबल नहीं होगा। तो देखिए इस लाइन का नेम हम कैसे लिखेंगे। तो ये क्या है, लाइन ए बी कह सकते हैं, इसे हम कह सकते हैं लाइन बी ए भी कह सकते हैं, लाइन ए बी और लाइन बी ए। तो इसे हम लाइन ए बी और बी ए कह सकते हैं। ऐसे इस प्रकार से हमें लाइन ध्यान में रखना है। उसके बाद कॉन्ग्रुएंट segments. कॉन्ग्रुएंट segments क्या होता है? देखिए ये सेगमेंट दिए गए हैं, सेगमेंट ए बी और सेगमेंट सी डी। देखिए सेगमेंट ए बी तो सेगमेंट ए बी क्या होगा? सपोज सेगमेंट ए बी होगा distance of A B. Segment A B यानी क्या? Segment A B is equal to distance between points A and B. Okay, that means length of segment A B. Okay, that is equal to suppose distance है इसका five, five units and length of segment C D is equal to distance between points C and D, उसका भी डिस्टेंस हुआ 5 यूनिट्स सपोज। तो क्या हुआ यहाँ पर दोनों का डिस्टेंस सेम आया, दोनों यहाँ पर वैल्यू सेम आई। That means the segments are congruent. और उसे हम ऐसे लिखेंगे, सेगमेंट ए बी जो है वो उसकी लेंथ और सेगमेंट सी डी की लेंथ सेम है, मतलब ये कॉन्ग्रुएंट है। क्या है? कॉन्ग्रुएंट है। कॉन्ग्रुएंट का सिंबल यहाँ पर ध्यान में दीजिएगा, ये है कॉन्ग्रुएंट का सिंबल, इसे हम ऐसे लिखेंगे segment A B congruent to segment C D, कुछ इस तरीके से हम उसे लिखेंगे। उसके बाद देखना है हमें कुछ properties, properties of congruent segments, जैसे कि रिफ्लेक्सिविटी है। रिफ्लेक्सिविटी क्या यानी क्या? यानी कि segment A B is congruent to segment A B, मतलब हर एक सेगमेंट उस खुद के साथ कॉन्ग्रुएंट होता है। यह है हमारी पहली प्रॉपर्टी। सिमेट्री, दूसरी प्रॉपर्टी है सिमेट्री, यानी कि if segment A B is congruent to segment C D then segment C D is also congruent to segment A B. यानी कि ये पहला सेगमेंट देखिए A B congruent to C D है तो सी डी भी ए बी को कॉन्ग्रुएंट होना चाहिए, हो, होगा हमेशा। तीसरा है ट्रांजिटिविटी। ट्रांजिटिविटी यानी if A B is congruent to C D, if first is congruent to second and second is congruent to third, then first and third are congruent. इसे हम, हम कुछ इस प्रकार देखेंगे। ये देखिए सेगमेंट ए बी यहाँ पर, यहाँ पर है सेगमेंट ए बी, उसके नीचे सेम लेंथ वाला सेगमेंट होगा। सेगमेंट कौन सा होगा? सेगमेंट होगा सी डी। सी डी किसको कॉन्ग्रुएंट है? C D is congruent to, C D is congruent to E F, मतलब ये कॉन्ग्रुएंट है A B congruent to C D and C D congruent to E F. तो ये जो ई एफ है वो ए बी को कॉन्ग्रुएंट होगा, मतलब ये दोनों segments कॉन्ग्रुएंट, ट्रांजिशन हुआ है यहाँ पर, कॉन्ग्रुएंसी का ट्रांजिशन हुआ है, इसीलिए इसे ट्रांजिटिविटी कहते हैं। तो ये प्रॉपर्टीज ध्यान में रखना जरूरी है, रिफ्लेक्सिविटी, सिमेट्री और ट्रांजिटिविटी। रिफ्लेक्सिविटी यानी हर एक सेगमेंट खुद को कॉन्ग्रुएंट होता है। दूसरा ट्रांजिटिविटी यानी एक सेगमेंट दूसरे को कॉन्ग्रुएंट है तो दूसरा भी पहले को कॉन्ग्रुएंट होगा। ट्रांजिटिविटी मतलब first is congruent to second and second is congruent to third, then first and third are congruent. ऐसे हमें इसे ध्यान में रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे हमें देखना है mid point of a segment. What is mid point? Mid point यानी क्या कि सेगमेंट ए बी दिया गया है, यहाँ पर सेगमेंट ए बी दिया गया है। Suppose segment A B, segment A B is equal to 10, So what is the work mid M, midpoint M क्या करता है वो? मिड पॉइंट करता है, डिवाइड करता है सेगमेंट को दो इक्वल पार्ट्स में। मतलब ये क्या बनेगा, ए एम फाइव, और ये जो एम बी है या बी एम है ये भी फाइव होगा। मतलब there are two equal parts. किसने, किसकी वजह से हुए इक्वल पार्ट्स? पॉइंट एम की वजह से। तो पॉइंट एम क्या कहलाएगा? मिड पॉइंट, मिडल यानी कि एग्जैक्टली बीच में होगा वो पॉइंट, उसे क्या कहेंगे? मिड पॉइंट कहेंगे। ये ध्यान में रखना है। इफ, इफ देखिए, if M is mid point, किसका मिड पॉइंट है? M is mid point of segment A B. किसका मिड पॉइंट है? Segment A B. Segment A B का मिड पॉइंट एम है। तो क्या हुआ यहाँ पर? यहाँ पर दो पार्ट में डिवाइड हुआ, ए एम और बी एम, और दोनों पार्ट जो है वो हाफ होंगे ओरिजिनल सेगमेंट से, half into A B. Okay, ये ध्यान में रखना है हमें। मिड पॉइंट का काम क्या होता है कि दोनों सेग-, अ, उस सेगमेंट को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना। ओके, उसके बाद हम देखेंगे कंपैरिजन ऑफ segments. तो कंपैरिजन ऑफ segments क्या है, आसानी से ब-, बता सकते हैं आप। ए बी सेगमेंट बड़ा कौन सा है, छोटा कौन सा है, इसे ही कंपैरिजन कहते हैं। What is comparison? Which segment is greater, which segment is smaller. क्या कैसे कह सकते हैं? देखिए, segment A B is smaller than segment C D. Okay, यही हुआ हमारा कंपैरिजन ऑफ segments. ओके, तो कुछ इस प्रकार से हमें ध्यान में रखना है। उसके आगे perpendicularity of segments of rays. Perpendicularity, ये देखिए सेगमेंट ए बी दिया गया है यहाँ पर, सेगमेंट ए बी, और ये जो से-, लाइन सी डी है, लाइन सी डी ने क्या किया वाला है, लाइन सी डी जो है वो यहाँ पर 90 डिग्री का एंगल बना रही है सेगमेंट ए बी के साथ। ये देखिए यहाँ पर, तो if a line makes angle of 90 degree with any segment और something, then they are both perpendicular to each other. वो क्या होते हैं? परपेंडिकुलर होते हैं। परपेंडिकुलर यानी उसे हम ऐसे लिखेंगे उल्टा टी। देखिए तो ये रीड कैसे करना है, ये स्टेटमेंट जो अभी लिखा है ये रीड कैसे करना है, ये रीड करना है segment A B is perpendicular to line C D, या इसे हम ऐसे कह सकते हैं line C D is perpendicular to segment A B, ऐसे भी हम इसे लिख सकते हैं। Okay, then both are perpendicular to each other, तो इसे कहते हैं परपेंडिकुलरिटी। उसके बाद देखेंगे distance of a point from a line. देखिए यहाँ पर एक लाइन दी गई है, line A B, line A B दी गई है यहाँ पर। तो पॉइंट सी जो है वो लाइन के आउटसाइड है, आउटसाइड पॉइंट। तो उसका डिस्टेंस कैसे मेजर करेंगे, ये देखिए अगर यहाँ से मेजर किया तो ये डिस्टेंस नहीं, इसे डिस्टेंस नहीं कह सकते हम। Distance is always measured in the perpendicular direction. ये देखिए यहाँ पर C D, what is the distance? Distance is distance of point, distance of point C from line A B. क्या हुआ distance? The distance is, that is therefore distance is distance C D, या फिर इसे हम सेगमेंट सी डी भी कह सकते हैं। तो ये क्या बना, इस पॉइंट सी का इस लाइंस के साथ डिस्टेंस हुआ, यानी कि डिस्टेंस मेजर करना है परपेंडिकुलर डायरेक्शन में हमें, देखिए ये ध्यान में रखना है। तो आगे बढ़ेंगे, अभी एग्जाम्पल सॉल्व करना है हमें, Practice set 1.2। देखिए क्वेश्चन क्या दिया गया, क्वेश्चन क्या है, the following table shows point on a number line and their coordinates, decide whether the pair of segments given below the table are congruent और नॉट। ये सेगमेंट जो दी गई है ये कॉन्ग्रुएंट है या नहीं है, ये हमें फाइंड आउट करना है। उसके लिए क्या करना पड़ेगा, पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन क्या है, segment DE and segment AB. तो पहली बात तो ये कि कॉन्ग्रुएंट अगर है या नहीं देखना है तो उसका डिस्टेंस या उसकी वैल्यू मालूम होनी चाहिए, उसकी लेंथ मालूम होनी चाहिए। यानी कि सेगमेंट डीई जो है उसका distance of DE find out कर लेंगे हम। तो distance of DE find out करेंगे पहले तो डी पॉइंट डी यहाँ पर है, ये देखो, और पॉइंट ई देखिए यहाँ पर। बड़ा कोऑर्डिनेट कौन सा है, ग्रेटर कोऑर्डिनेट 9, तो 9 माइनस 9 माइनस यहाँ पर minus seven, nine minus minus seven, that is equal to, that is equal to nine plus seven, that is equal to nine plus seven यानी सिक्सटीन, सिक्सटीन यूनिट्स। अब यहाँ देखिए distance of DE 16 units है, that means length of segment A B, length of A B is equal to 16 units. Okay, उसके बाद देखिए सेगमेंट, सॉरी ए बी नहीं, यहाँ पर डी ई, डी ई लिखना है। सेगमेंट डी ई की लेंथ क्या बनी, क्या हुई, segment DE is equal to 16 units, segment DE. Okay, then A B find out करेंगे, distance of A B, distance of A B. Now distance of A B is equal to कहाँ पर है देखिए, ये देखिए यहाँ पर ए और बी, बड़ा वाला कौन सा है B, that is five, five minus minus three, that is equal to five plus three and equal to eight. Now distance of A B is equal to 8. Okay, that means length of AB is equal to 8. So segment DE and segment AB are not congruent. क्यों ऐसा क्यों लिखा हमने नॉट कॉन्ग्रुएंट? आपको दिखाना था आर कॉन्ग्रुएंट और नॉट. अगर दोनों की लेंथ इक्वल आती, अगर सेगमेंट डीई की वैल्यू मतलब लेंथ और सेगमेंट ए बी की लेंथ अगर इक्वल होती तभी हम कह सकते थे कि वो कॉन्ग्रुएंट है, लेकिन यहाँ पे क्या है, वो कॉन्ग्रुएंट नहीं है। उसके बाद अगला एक एग्जांपल देखेंगे।
Segment B C and segment A D, मतलब पहले तो distance of B C find out करना है। Distance of B C is equal to क्या है, बी सी, ये देखिए यहाँ पर फाइव माइनस टू होगा, five minus two that is equal to distance of B C कितना आया, distance of B C equal to three, that means length of B C is equal to three. अब देखिए ए डी फाइंड आउट करेंगे। ए डी कहाँ पर है, ये, ये देखिए ए और ये देखिए D, minus three minus seven, length of distance of A D. तो डिस्टेंस ऑफ ए डी क्या बनेगा, माइनस थ्री माइनस सेवन, तो पहले तो बड़ा वाला कोऑर्डिनेट माइनस थ्री, उसके बाद में माइनस छोटा वाला कोऑर्डिनेट माइनस सेवन, तो क्या बनेगा minus three minus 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 plus plus seven, that is equal to four. Distance of A D क्या बनेगा four, that means length of A D is equal to four. अब देखिए यहाँ पर लेंथ ऑफ बी सी थ्री है और लेंथ ऑफ ए डी फोर है, दोनों इक्वल नहीं है, तो इसे क्या लिखेंगे हम, segment B C and segment A D are, are not congruent, are not congruent. Okay, तो इसे हम ऐसे कुछ इस प्रकार से लिख लेंगे। तो थर्ड वाला क्वेश्चन भी बिल्कुल इजी ऐसे ही करना है, तो आप कर लेंगे आई होप। उसके बाद हम देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है point M is mid point of segment A B, point M is mid point of segment A B and if A B is equal to eight, if A B is equal to eight then find the length of A M, find the length of A M. क्या करना है हमें, हमें सिर्फ एक बात का ध्यान देना है, यहाँ पर एक छोटी सी रफ डायग्राम बना लेनी। क्यों? क्योंकि अगर एक रफ डायग्राम बना ली तो उससे हमें समझने में आसानी होगी। ये क्या है, सेगमेंट ए बी है। क्या है, सेगमेंट ए बी है, और उसमें एक मिड पॉइंट यम है। यहाँ पर बिल्कुल बीच में मिड पॉइंट क्या है, एम। तो हमें क्या करना है, ए बी दी गया है, A, what is the value of A B, A B is equal to eight and M is mid point of A B. अभी अभी कुछ देर पहले मैंने बताया mid point, M is mid point of A B. अगर मिड पॉइंट है तो वो दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगा, इक्वल पार्ट्स, और जो दोनों पार्ट बने यानी ए एम और बी एम दोनों क्या होंगे, हाफ होंगे ओरिजिनल सेगमेंट से। देयरफॉर, देयरफॉर ए एम जो है, जो फाइंड आउट करना है, is equal to half, half of A B, half of part हो गए उसके। तो हाफ ऑफ पार्ट होने के बाद में हाफ ऑफ ए बी मतलब हाफ ऑफ ए बी की value, what is the value of A B, A B is eight, half of eight यानी half of eight that is four, A M four, four units लिख लेंगे। Okay, what is the value of A B, A B is equal to four units. Okay, तो कुछ इस प्रकार से हमें ये आसान सवाल सॉल्व करने हैं। तो देखिए अगला सवाल, Point P is the midpoint of segment CD. Point P is the midpoint of segment CD. If CP is equal to 2.5, find length of CD. Same, यहाँ पर एक सेगमेंट ड्रॉ कर लेंगे। क्या है? सेगमेंट CD है, सेगमेंट CD दिया गया है और मिड पॉइंट है, मिड पॉइंट है पॉइंट P, मिड पॉइंट है पॉइंट P। देखिए अब क्या करेंगे, यहाँ पर लेंथ ऑफ CD फाइंड करना है, लेंथ ऑफ CD, और दिया गया है सेगमेंट, अ, CP, CP दिया गया है 2.5। तो पहली बात तो ये कि point P, point P is the midpoint of, is the midpoint of लिख लेंगे, is the midpoint of segment CD। तो पहली बात ये हमने लिख लिया यहाँ पर। उसके बाद अब क्या होगा, दो इक्वल पार्ट्स बनेंगे, दो इक्वल पार्ट्स बनेंगे, यानी दो इक्वल पार्ट्स कौन से होंगे, CP और PD, यानी कि CP is equal to PD। Okay, but CP क्या दिया गया है, CP is equal to 2.5, so PD is also, therefore PD is also 2.5। लेकिन हमें फाइंड क्या करना है, हमें फाइंड करना है CD। हमें क्या फाइंड करना है, CD, length of CD। तो length of CD is equal to, देखिए डायग्राम में देखिए, ये जो CD है तो इसे हम ऐसे लिख सकते हैं CP प्लस PD, ऐसे लिख सकते हैं। तो डायग्राम उसी के लिए रफ में बनाई थी हमने। तो length of CD is equal to length of CP plus length of PD, ऐसे हम यहाँ से लिख सकते हैं। That is equal to, that is equal to CP कितना है, CP है 2.5 प्लस PD कितना है 2.5, कितना हुआ 5। Length of CD is, length of CD is equal to 5 units. Okay, कुछ इस तरीके से हमें ये सवाल हल करने हैं। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, इग्नोर दिस। देन, uh, अगला क्वेश्चन है हमारा, if A B is equal to 5 centimetre, B P is equal to 2 centimetre and A P is equal to 3.4 centimetre. देखिए क्या दिया गया है, A B is equal to 5 centimetre, B P is equal to 2 centimetre and A P is equal to 3.4 centimetre. Compare the segments. What is the comparison? Comparison हम कैसे लिख लिखेंगे, देखिए A B is greater than B P, okay, also A B is greater than A P. कैसे? What is the value of A B? 5, B P 2, बड़ा कौन है? ए बी बड़ा है। What is the value of A B? 5, A P 3.4, बड़ा है ए बी। तो ये दो स्टेटमेंट हो गए। यहाँ पर बी पी जो है, बी पी जो है वो क्या है? लेस है। किससे लेस है? ए बी से।
पूरी की पूरी पॉसिबिलिटी लिखेंगे और अंत में हम आंसर लिखेंगे। फिर BP is equal to, BP is less than AB and also BP is less than AP also. तो AP क्या है, AP is less than AB और AP is, uh, greater than BP। और अगर हमें एक साथ लिखना है तो सबसे बड़ा वाला पहले लिखेंगे या सबसे छोटा वाला, हाँ, असेंडिंग ऑर्डर और डिसेंडिंग ऑर्डर। तो AB सबसे बड़ा है तो AB is greater than AP, तो सेकेंड नंबर में AP आया, और उससे भी छोटा कौन है, is less than BP is less than both the segments. So ये हुआ हमारा answer, AB is greater than AP, AP is greater than BP। Okay, तो ये हुआ हमारा आंसर। हमने इस तरह से कंपेयर करना है segments को। ओके, अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है write the answers to the following questions, write the answers to the following questions with reference to the figure given 1.13। 1.13 जो फिगर है उसमें रेफरेंस लेके हमें आंसर्स फाइंड आउट करना है। पहला क्वेश्चन देखिए, पहला क्वेश्चन क्या है, write the name of opposite ray of RP. अब देखिए रे आरपी कहाँ है ये पहले फाइंड आउट करना है। रे आरपी देखिए, अब यहाँ पर रे आरपी क्या है, रे आरपी है यहाँ पर, ये देखिए ऐसे आगे बढ़, बढ़ रहा है ये पूरा का पूरा, यहाँ से शुरुआत और आगे पूरा रे आरपी। और उससे अपोजिट डायरेक्शन में कौन सा होगा फिर, ये यहाँ, यहाँ पर रे आर एस, रे आर एस हो सकता है। यानी कि पहले क्वेश्चन का आंसर क्या है, रे आर एस। ओके, दूसरा सवाल, दूसरा सवाल क्या है, write the intersection set of P Q and R P. Sets में हमने पढ़ा intersection, what is intersection, intersection यानी कॉमन पार्ट, इंटरसेक्शन यानी कॉमन पार्ट। अब यहाँ पर देख लेंगे इंटरसेक्शन यानी क्या, कॉमन पार्ट। देखिए कौन सा रे बताया गया है, कौन सा ray, write the intersection set of P Q and R P. देखिए यहाँ पर P Q and R P का इंटरसेक्शन लेना है। रे पी क्यू ये यहाँ से आगे और रे आर पी, रे आर पी यहाँ से आगे। मतलब अगर समझो ये रे यहाँ बाजू में लिख लेता हूँ मैं, पी क्यू यहाँ से आगे जा रहा है और ये वाला जो है आर पी ये यहाँ जा रहा है आगे। तो यहाँ से आगे इत-, ये जो पार्ट है ये पार्ट कॉमन आएगा दोनों, दोनों से रे में। तो ये पार्ट यानी क्या, रे पी क्यू। तो कॉमन पार्ट यानी कि इंटरसेक्शन, इंटरसेक्शन मतलब कॉमन पार्ट, तो इतना कॉमन पार्ट आएगा, रे पी क्यू कॉमन आएगा, तो ray P Q is the answer, intersection set. Okay, ray P Q is the intersection of, uh, set of P Q and ray P Q and ray P R.
Then तीसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन क्या है, write the union set of P Q and Q R. Union यानी दोनों को मिला के क्या बनेगा, यूनियन यानी दोनों का जोड़, दोनों का, दोनों को मिला के क्या बनेगा। पी क्यू कहाँ पर है देखिए, ये देखिए पी क्यू यहाँ पर है, ऐसे वाला, यहाँ से पी क्यू, और उसके बाद दूसरा सेट है क्यू आर, क्यू आर यहाँ से उल्टा इधर, तो दोनों अपोजिट डायरेक्शन में जाने की वजह से दोनों मिला के लाइन बनेगी, तो लाइन का नाम लिखेंगे टी क्यू। क्या, क्या बना, दोनों मिला के लाइन बनी, दोनों का यूनियन, यूनियन यानी दोनों मिला के क्या बना, दोनों मिला के लाइन बनी, लाइन टी क्यू लिखेंगे, लाइन एस आर, कुछ, कुछ भी लिखा तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, वही सेम आंसर आएगा। Question number 4, state the rays of which segment Q R is a subset. Segment Q R कौन से रे के अंडर आएगा, कौन से रे का सबसेट होगा, यह हमें अब यहाँ पर लिखना है। देखिए रे segment Q R, segment Q R देखना है, सेगमेंट क्यू आर ये देखिए यहाँ पर, और उसमें रे कौन सा आएगा, उसमें आएगा ray R Q, ray R Q, ray R Q, दूसरा आएगा ray Q R, ray Q R, उसके बाद रे एस आर भी आ सकता है, यानी कि एस पी एस क्यू, उसे कुछ भी कह सकते हैं, रे एस क्यू, उसके बाद रे टी क्यू भी कह सकते हैं, रे टी क्यू। इतने सारे नाम कैसे लिए देखेंगे। ये देखिए यहाँ पर हमें क्या करना था, हमें सिर्फ इतना करना था कि क्यू आर कौन कौन से, किस किस का सबसेट है। ये देखिए क्यू आर यहाँ पर है, यहाँ पर क्यू, यहाँ पर आर, तो ये वाला जो रे है इसका तो सबसेट बनेगा, ये वाला रे है इसका भी सबसेट बनेगा, ये जो यहाँ से स्टार्ट होगा इसका भी सबसेट बनेगा, ये वाला पार्ट, और ये यहाँ से जो स्टार्ट होने वाला है इसका भी ये वाला पार्ट सबसेट बनेगा। तो 1 2 3 एंड 4, 1 2 3 एंड 4। तो यहाँ पे इस तरह से हमने ये सॉल्व किया। Write the pair of opposite rays with common end point R. R जो है, आर से स्टार्ट होने वाले, अ, rays कौन से हैं, तो आर एस और आर पी दो ही रे बन सकते हैं, आर टी और आर क्यू वो भी सेम ही होगा। पहली बात क्वेश्चन नंबर 5, अपोजिट rays लिखने हैं। अपोजिट rays कौन से है, ray R S and ray R P. Okay, opposite यानी ये अपोजिट डायरेक्शन में जो जाने वाले हैं कॉमन पॉइंट से आर से, तो वो है opposite rays. Write any two rays with common end point S, तो यहाँ पर क्या बनेगा, एस टी और S R, ray S T and ray S R. Okay, तो यहाँ पर कुछ इस तरह से बनेगा। And last question, write the intersection set of S P and S T. S P और एस टी कहाँ पर है? एस पी इधर और एस टी इधर, दोनों अपोजिट है। देखिए यहाँ पर एस है और एस पी ये देखिए ये साइड में जा रहा है और एस टी इस साइड में, तो दोनों में सिर्फ पॉइंट एस कॉमन है। इंटरसेक्शन यानी क्या? इंटरसेक्शन यानी कॉमन पॉइंट्स। इंटरसेक्शन यानी कॉमन पार्ट जो है, कॉमन पार्ट क्या है? सिर्फ पॉइंट एस कॉमन है, यानी कि उसका आंसर का क्या आएगा? पॉइंट एस। इंटरसेक्शन क्या आएगा? पॉइंट एस, उसके बावजूद दूसरा कोई ही नहीं आएगा। तो देखिए इसके बाद देखेंगे लास्ट क्वेश्चन। लास्ट क्वेश्चन क्या है? Answer the questions with the help of the figure. Question number first, state the points which are equidistant from point B. Equidistant क्या है? देखिए पॉइंट बी से इक्विडिस्टेंट, यहां से वन टू, टू यूनिट्स इधर गए हम, टू यूनिट्स इधर गए, तो point C and A, points point C and point A are equidistant from point B. Okay, also we can find more. यहाँ देखिए one two three four, point P आ गया, one two three four, point P and D. Also points P and point D are equidistant from B, are equidistant from point B. Okay, तो ये तो सवाल इजी था। उसके बाद write a pair of points equidistant from point Q. Q से इक्विडिस्टेंट कौन है? तो ये तो दो दिख रहे हैं यहाँ पे, अरे ये दोनों, मतलब Q से इक्विडिस्टेंट होने वाले, इक्वल डिस्टेंस पे रहने वाले पॉइंट्स कौन से हैं? Points U and L, also points R and P are equidistant from, are equidistant from point U. Okay, then find distance of UV, find distance of PC, distance of VB और distance of UL. तो ये सभी डिस्टेंस हमें फाइंड आउट कर, करने का जो प्रोसेस है, जो स्टेप्स है, वो मैंने पहले इस वीडियो के पहले पार्ट में, जो पहला वीडियो था इससे पहले, उसमें मैंने पूरा का पूरा एक्सप्लेन किया हुआ है। अब ये क्वेश्चन, वो वीडियो देखकर आप ये क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ हमारा ये Practice Set 1.2 ख़त्म हुआ। आज हम ये वीडियो की यहाँ तक यहाँ एंड कर देंगे। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक बटन प्रेस कीजिएगा, इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।